शिरडी के साईं बाबा पूर्ण गुरु और ब्रह्म ऋषि थे। कहा जाता है कि साईं बाबा के माता पिता ने एक मुस्लिम फ़कीर को बचपन में सौंप दिया था, जिसने साईं बाबा का पालन पोषण किया था। वह मुस्लिम फ़कीर पूर्ण गुरु और ब्रह्म ऋषि थे, जो मानव चोला में मानव जाति का मार्गदर्शन और कल्याण करने के लिए संसार में आए थे। मुस्लिम फ़कीर ने गेरुआ जीवन शैली व पद्धति में नया अध्याय जोड़ दिया। उसी के अनुरूप उसका आध्यात्मिक लिबास था और उसी के अनुरूप उसके उपदेश थे। वह मुस्लिम फ़कीर संसार में घूम घूम कर ज्ञान और प्रेम की अलख जगाया। जो व्यक्ति जिस कदर उसके ज्ञान और प्रेम से हिस्सा पाया, उसी प्रकार का जीवन यापन किया। उस मुस्लिम फ़कीर की दृष्टि में सारा संसार एक परिवार के समान था। उसकी दृष्टि में, उसकी दृष्टि से जिसको जो मिला, वह उसी के अनुसार जीवन शैली और पद्धति धारण किया। उस मुस्लिम फ़कीर के एक अनुयायी अवघड़ शाह थे। उसने अपने गुरु का आध्यात्मिक लिबास बनाम एहराम धारण किया। उनके दोहे कुछ हैं जो आध्यात्मिकता और प्रेम पर आधारित हैं। वारिस दाता आन बचाओ, नाव फंसी मझधार। साईं अपना दया करो कि लागे बेड़ा पार। साईं का घर दूर है, साईं मन के तीर। साईं से व्यवहार करे अवघट वही फकीर। साईं ऐसा मगन करो, रहे न सोच विचार। दुख में सुख में क्लेश में गाऊं भजन तुहार।
जो जिज्ञासु याद और ध्यान के मार्ग पर चल रहे हैं, चलते रहें। औघड़ साहब ने ये दोहे कहे हैं। ध्यान गुरु को बिस्तर मानो, गुरु मंत्र को जानो भोग। बोलो अवघट जय गुरु की, यही है उत्तम जोग। राम मिलन का लेखा सुन ले हाथ गुरु का थाम। जग की ममता मन से छूटे मिलेंगे अवघट राम। औघट बाजे राम के बाजन सुन लो शीश झुकाओ। आसन मारो शब्द को साधो मन से ध्यान लगाओ। काया की ममता तजो और अपनी सुध बिसराओ। मोहन मुरली आन सुनाए ऐसा ध्यान जमाओ। औघड़ दम के संग रहो तजो ये काया ठाट। घट छोड़ जाए प्रगट बसो तो मिले निरंजन घाट। आसन मारो दुविधा झाड़ो अपनी सुध बिसराओ। मिलेंगे काया कूट में प्रभु औघट कहीं न जाओ। औघड़ जोगी वही गुड़ी जो अपनी सुध बिसराए। ज्ञान रहे और ध्यान रखे सांस न खाली जाए। दया बराबर धर्म नहीं परपंच बराबर पाप। प्रेम बराबर जोग नहीं गुरु मंत्र बराबर जाप। जोगी भोग वो करे जो बिन मांगे मिल जाए। औघट दुनिया यूँ तजे कि मन में लोभ न आए। औघड़ जोगी वही बने बांधे वही लंगोट। तजे कुटुंब की ममता धोए मन की खोट। जाप जोग तप तीरथ से निर्गुण हुआ न कोई। औघट गुरु दया करे तो पल में निर्गुण होई। गुरु हमारा एक है, बचन हमारा एक। करेंगे सेवा एक की गुरु जो राखे टेक। उक्त दोहे आध्यात्मिकता की शिक्षा देते हैं। प्रेम और सेवा सभी धर्मों का सार है। मानव चोला आत्मा और परमात्मा के मिलन का आधार मात्र है। मानव चोला के आधार पर कुल जाति धर्म है। फकीर, पीर, गुरु, संत कुल जाति धर्म से ऊपर उठकर उस प्रभु से जुड़ जाता है जो सृष्टिकर्ता, पोषण करता और गुणेश्वर है। गुरु एक है, उसके अनेक रूप हैं। आत्मकथा आत्मा की यात्रा है। वह आत्मलोक से संसार में चोरा, चोला धारण करके आई और यात्रा करती रही, फिर चोला छोड़कर यात्रा करती रही। सोचो कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ। जब मन आत्मा में स्थित हो जाता है तो वह संसार से विरक्त हो जाता है और विदेही बन जाता है। saibaba विदेही, बाल ब्रह्मचारी, पूर्ण गुरु और ब्रह्म ऋषि थे। उनकी लीलाएँ अद्भुत थी, जिसमें जहाँ, जिसने जहाँ तक लीलाएँ देखा वह saibaba के भक्त बन गए। उनके हृदय में saibaba बस गए। उनके हृदय में saibaba हैं। उनके हृदय से saibaba निकालने वाले नहीं उनको निकाल सकते। उनकी मूर्तियाँ मंदिर से निकाल सकते हैं, परंतु इसका कोई अंतर पड़ने वाला नहीं है। saibaba की जन्मस्थली जाति धर्म को लेकर विवाद जो चल रहे हैं वह हिंदू समाज के लिए चिंता का विषय है। मुस्लिम समाज में मूर्ति पूजा नहीं है। saibaba ने अपने भक्तों और अनुयायियों को स्वयं पकड़ा है। वह अपने भक्तों को आज चमत्कार और साक्षात्कार कराते हैं। saibaba आज भी मन्नतें, मुरादें, मनोकामनाएँ पूरी करते हैं। saibaba सच्चरित्र और लाइफ ऑफ saibaba जैसी पुस्तकों में saibaba की जीवनी चमत्कार उपदेश लिखे हैं। उनके अध्ययन से शंका का समाधान होगा।
पुस्तकों में आध्यात्मिकता के लेख हैं, न कि स्वयं का अनुभव है। नाम, शब्द और रूप अनुभव का विषय है, जिनको लेख और वाणी से स्पष्ट नहीं किया जा सकता है। बुरे विचार और वासना में अधिकांश लोग लिप्त हैं, उनसे छुटकारा पाना कठिन है। साईं बाबा का प्रथम मंत्र सबका मालिक एक, दूसरा मंत्र श्रद्धा और सबूरी है। इन्हीं परिधि में भक्तों का आचरण होना चाहिए। सरकार वारिस पाक ने फरमाया, मोहब्बत करो और फरमाया, एक सूरत को पकड़ लो और फरमाया, किसी के आगे हाथ न फैलाओ और फरमाया, ब्रह्म पहचानो और फरमाया, जो रब है वही राम है। साईं बाबा न हिंदू हैं न मुसलमान हैं। मानव चोला में ब्रह्म ज्योति और आत्मा का आगमन होता रहा है। वह तो विदेही बाल ब्रह्मचारी पूर्ण गुरु ब्रह्म ऋषि थे। ये भ्रांतियाँ फैलाई जा रही हैं कि साईं बाबा चाँद मियाँ थे। ये अवश्य है कि वह कफनी पहनते थे, सर पर सफ़ेद रुमाल बांधते थे और सफ़ेद वस्त्र पहनते थे। यह कहा जाता है कि बाबा का खतना नहीं हुआ था, इसलिए कि वह नंग एक समय में हो गए थे और कहा कि मुझको पहचानो।
कुछ लोग कहते हैं कि बाबा का जन्म ब्राह्मण परिवार में हुआ था। कुछ लोग कहते हैं कि उनका परिवार उनका जन्म मुस्लिम परिवार में हुआ था। ये एक पहेली बनकर रह गया है। इस पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। बाबा एक सूफी फकीर की जीवन शैली को धारण कर लिया था। इस कारण से उनको कुछ लोग मुस्लिम फ़कीर भी कहते हैं। साईं बाबा सनातन धर्मशास्त्र में भी आस्था रखते थे और उनकी आस्था कुरान में भी थी। वह अल्लाह मालिक कहते थे। अपने समाधि के समय, साईं बाबा अपने समाधि के समय यह कहा कि विजय, राम विजय प्रकरण सुनाओ। उसी को सुनते सुनते बाबा समाधिस्थ हो गए। बाबा का निर्माण पंद्रह अक्टूबर सन उन्नीस सौ अट्ठारह में द्वारिका माई में हुआ। शिरडी साईं बाबा की कर्म स्थली है। कहा जाता है कि साईं बाबा की जन्म स्थली पथरी पाथरी ग्राम है। इस पर भी विवाद छिड़ा हुआ है। saibaba किसी धर्म जाति की निंदा कभी नहीं किया है। वह गरीबों, पीड़ितों, शोषितों की सेवा, सत्कार, मदद करते थे।
उनके पास बड़े बड़े ज्ञानी, जज, बैरिस्टर, वकील, डॉक्टर, संत, महंत आते थे और संतुष्ट होकर जाते थे। गुरु शिष्य सामान्य व्यक्ति और विशिष्ट व्यक्ति में एक आत्मा रमण करती है। जिसने आत्मा को पहचाना, उसने परमात्मा को पहचाना, ब्रह्म को पहचानो। बिना गुरु के ब्रह्म पहचानना संभव नहीं है। जो गुरु पूर्णता को प्राप्त हैं, वह ब्रह्म साक्षात्कार कराने में सक्षम हैं। मानव रूप में ब्रह्म ज्योति का साक्षात कराना दुर्लभ है, परंतु दुर्लभ गुरु ब्रह्म साक्षात कराने में सक्षम है।